फुल्ड वॉर्ड की बाद पहली बाद नैटो डिफेंस प्लान तयार करने में लगा है पूरे एक हजार पन्लों की सीक्रेट स्ट्राटेजी तयार हो रही है विवेसल बेल्जियम में नैटो के रक्षा मंद्रियों की बैठक हो रही है और इस बैठक में रूस के राश्पती पोतिन ही मुखे मुद्दा है 31 देशों की मंद्री जुटे हैं लेकिन रूस के खिलाब क्या आक्षन लेना है इस पर अभी तक एक राय नहीं बन पाई है लेकिन बड़ा सवार ये है कि आखित पोतिन ने ऐसा क्या फैसला किया है जिससे पूरे नैटो कैम्प में खौफ पस रहा है 31 देशों से कैसे लड़ेंगे पोतिन क्या होगा जब एक साथ एक इस देश रूस पर खावा भोल देंगे क्या पुतिन के परमाडू बंफोर ने का टाइप आ गया है मौसको से खरीब ठाईसों किलोमेटर दूर रूस के ये सभी दुश्मन देश जुटे हैं पुतिन पर कैसे प्रेशर बढ़ाया जाए इस बात पर मन्थन हो रहा है कुल्ड वार के बाद पहली बार नेटो डिफेंस प्लैन तयार करने में लगा है प्लैन भी ऐसा वैसा नहीं पूरे हजार पन्नों की सिक्रेटे स्ट्रेटिजी तयार हो रही है एक ऐसी एस्ट्रेटिजी जिसके पहले पन्ने पर पुतिन रिशाने पर है और आखरी यानि हजारवे पन्ने पर भी पुतिन ही टार्गेट पर है बेल्जिम के ब्रॉसल्स में नैटो के रक्षा मंतियों के बैठक हो रही है इस बैठक में युक्रेटिजी युद्ध और पुतिन ही मुख मुद्ध है 31 देशों के मंतिनी जुटे हैं लेकि रूस के खिलाफ क्या एक्षन लेना है इस पर अभी तक एक राय नहीं बन पाई है सवाल है क्या पुतिन का खौफ पुरे नैटो कैप में पस रहा है नैटो देशों ने एक साथ मिलकर अब तक कई जंग लड़ी है लेकिन इस दोरान उन्हें कोई बड़ा डिफेंस प्लैन बनाने की जरूरत महसूस नहीं हुई है नैटो ने अपना पहला डिफेंस प्लैन श्रीत युद के दोरान रूस के खिलाफ बनाया था अब दूसरा डिफेंस प्लैन भी रूस के खिलाफ भी बनने की तैयारी हो रही है नेचों के मताबिक उक्रेणी युद्ध दूसरे विश्व युद्ध के बाद लड़ी जा रही पहली सबसे बड़ी जंग है अगर इस से लेकर कोई प्लैन नहीं बना तो उन्हें रूस से बड़ा खत्रा हो सकता है इसके चलते नेचों अपने ती लाग सईडीकों को हाई अलर्ट पर रखने की योजना बना रहा है नेचों युकरेन को हस संभाव मदद दे रहा है युकरेन के जरीय रूस को चित करने में लगा है नेचों देशों से हथियार कैसे रूस के लिए काल बन रहे हैं उसकी एक बान की देखनी की कियों ने जला डाला रूस की सेना को रूला डाला कियों कि छिंगारी से रूस का गोला बारू डिपो थदा कुटा यूकरेन की सेना ने रूस के उस गोला बारू बीपों को जला डला जहां रखे गोलों को रूस की सेना यूकरेन पर बरसाने वाली थी काउंटर अटायक करने वाली जलस्की की सेना को दोड़ा दोड़ा मारने वाली थी अब युक्रेन युद्ध की दूसरी तस्वीर देखे युक्रेन के सबसे बड़े बांध के टूटने के बाद आया सहलाब अब कम हो रहा है लेकिन विदेश्री मीडिया का दावा है कि ये रूस की परिशानी बढ़ा रहा है दावे के मताबिक युद्ध में युक्रेन की सेना अब वो कर रही है जिसे अब तक नहीं किया गया था दावा किया जा रहा है कि युक्रेन का सबसे बड़ा बांध तबाह हो गया लेकिन इस घटना ने युक्रेन की सेना को ताकत जुटाने का मौका दे दिया जैसे जैसे बाढ़ का पानी कम हो रहा है वैसे वैसे युक्रेन की सेना आगे बढ़कर रूस के रड़ाकों पर गोलिया बरसा रही है दक्षड़ ईुक्रे निपरो नदी की एक तरफ रूस की सेना का कमसा है दूसरी और उक्रेन की सेना मोचा बनाकर थटी है इस निपरो नदी पर उक्रेन का सबसे बड़ा कोको का डैम था कोको का डैम पर ही कोको का हाइड्रो-Electrict power plant था बांद के टूटने से हाईडो इलेक्रिक पाउर प्लांट भी तबाह हो गया दक्षड युक्रेन के युद्ध शित्र में बाढ़ा गई बाढ़ से युक्रेन की सेना के मोचे को भी लुक्सान पहुचा लेकिन अब रूस का दावा है कि युक्रेन की सेना का खोका बांद के उपरी इलाके से नेपरो नदी पार कर रूस के कब्से वाले इलाकों में बम बरसाने शुरू कर दिये हैं सेलाब के बाद अब इन इन इलाकों से कम होता पानी रूस की सेना की परिशानी बढ़ा रहा है कि उसे लेकर खेरसोन और और अधेसा तक नीपरो नदी पर खुल शे बांग बनाय गए हैं जिसमें कोफो का सबसे आखरी यानि छटा बांग था ये इतना विशाल बांग है कि उकरेन के उतरी से दक्षणी इलाके तक पहला है जिसका सामरिक महत तो बहुत ज़ादा है इसी वज़े से आश्रंका जताई जा रही है कि बांग के तबाह हो जाने के बाद युकरेन की सेना को अब इस इलाके में बढ़त हासिल करने में काम्यावी बिल रही है पुतिन इस वक्त बहुत ज़्यादा बेचेन है बोसको पर ड्रोन अटैक के बाद तो पुतिन किसी चीज़ को भी बरदाश्ट करने के मूड में नहीं है और अब वो यूरोप को बहुत ही खतरनाग सजा देना चाहते हैं फिल लेंड की रूस से लगने वाली 1340 किलो मेटर लंबी सीमा पर तनाव बहुत हाई है दोनों तरफ से बॉर्डर की तरफ हत्यारों का मूवमेंट बढ़ गया है फिल लेंड से लगने वाली अपनी पश्रमी की सीमा पर रूस ने 12 मिलिटर यूनिट की तेनाथी बढ़ा दी है वही फिल लेंड के उत्तर में समंदे में रूस की पंडूबियों और यो दपोतों की हल चल बढ़ गई है रूस के परूसी देश फिल लेंड के नेटों का हिस्सा बनने के बाद वो दिन का पारा चड़ गया है क्योंकि फिल लेंड का नेटों में शामिल होना रूस के लिए बहुत बड़ा खत्रा है वजहे रूस का परबालू गोदाम अब सीधे नेटों के निशाने पर आगया है यही वजहे है कि रूस नेटों से दो-दो हाथ करने की तैयारी वे लगा है रक्षा विशश्रक्डियों का मानना है कि फिल लेंड के नेटों में शामिल होने के बाद नेटों एस्टोरिया और फिल लेंड के बीच नाके बंदी करके रूस को उसकी उतरी सीमा पर घेर सकता है एस्टोरिया माल्टिक देश रहे और पहले ही नेटों का हिस्सा है ऐसे में अगर नैटो ने ना कबदी की तो बाल्टिक स्थागर में रूस का समंदर के रास्ते वियापार ठप पड़ सकता है वहां से उसकी फूब्मेंट बंद हो सकती है इसलिए रूस भी नैटो से निपटने के लिए अपना एक दम दीटेल रोड़ बैप तयार करने में जुटा हुआ है नैटो को रूस अपना दुश्मन मानता है दरसल नैटो का गठन ही सुवियत संग को खंड खंड करने के लिए हुआ था नौर्थ अट्लांटिक ट्रिटी और्गिनाइजेशन यानि नैटो दुसरे विश्वियूद के बाद 1949 में बना था लेकिं रूस को सबसे बड़ी परिशानी उन देशों से है जो पहले सोवियत संग का हिस्सा थे और अब नैटो से मिल गए है बेलारूस में रूस ने परमालू हत्या लगाने शुरू कर दिये हैं बेलारूस का परोसी इस्टोनिया में नैटो ने एक हज़ार एक सोपचास सैनिकों को तैनात का रखा है लादुया में नैटो के एक हज़ार छे सोपचास सैनिक तैरा थे पुलेंड में 1060 नैटो के सैनिकों के साथ 5400 अमेरिका के सैनिक डटे हुए है रुमानिया में नैटो के 4500 और 1000 अमेरिका के सैनिक मौझूद है वही रुमानिया के दक्ष्ण में मौझूद बुलगारिया में 200 नैटो फोस के साथ 200 अमेरिकी सैनिक भी तैना थे दुनिया इस बात से भी डरती है कि अगर मुतिन से नैटो को खंड खंड करने के लिए परमाडू वम विस फोड का फैसला ले लिया गया तो क्या होगा क्योंकि परमाडू वम के फटने का एक ही मतलब होता है सर्वनाश और इस सच से पूरी दुनिया वाकिफ है कि रूस नैटो देशों से लगी कलिनग्राथ में भारी परमाडू जखिरा जमा कर रखा है कलिनग्राथ से स्वेडन के दूरी 870 किलो मिटर है कलिनग्राथ से डिन्मार के हुआई दूरी 514 किलो मिटर है कलिनग्राइज से फिल्लेंड एक हजार किलो मिटर दूर है वही कलिनग्राइज से नौर्वे की दूरी आच सो आचारा किलो मिटर है इस वक्ट डेनमार को भी रूस से परमालू खत्रा सता रहा है जब से रूस ने बैरेंट और नौरेजियन सागर में चौदा घंटे से ज़ादा देर तक नौर्वे कलिनग्राइज सागर से लगाई लाका है रूस की नौसेना के बाल्वे का मुख्षाले भी कलिनग्राइज में है कलिनग्राइज दो सो तैज किलो मिटर के इलाके में फैला है ऐसा माना जाता है कि कलिनग्राइज में रूस ने परमालू हधिया लगा रखे है यूक्रेन पर हमला करने के बाद रूस ने कलिनग्राइज में ही परमालू हमले का अभ्यास किया था रूस की कई परमालू हमला करने में सक्षम पंडूविया इस बेस पर तैनात रहती हैं ऐसे में अगर नॉडिक देशों से रूस का युद्ध हुआ तुगने आश्रंका है कि रूस इस बेस से परमालू हमला तक कर सकता है युक्रेन कई बरसों से नैटों से जूणने की कोशिश करता रहा है उसकी हालिया कोशिश की वज़य है रूस ने युक्रेन पर हमला किया और अब वही नैटों फुदिन के आक्रावक तेवर दे घबराया हुआ है और रूस के खिला बहुत बड़ा डिफेंस प्लैन तियार करने में लगा हुआ है